Hello friends, Satoshi BTCS mining application में एक बहुत बड़ा अपडेट आया है। मैंने आप लोग को बताया था कि इसका टेस्टनेट लॉन्च हो चुका है और टेस्टनेट के बारे में मैंने सारे इन्फॉर्मेशन आप लोग को दी थी। और इस वीडियो में हम आपको बताएंगे टेस्टनेट में कौन-कौन से स्टेप को कंप्लीट करने हैं, क्योंकि यहाँ पर हमें जो कॉइन हम यहाँ पर माइन कर रहे हैं उस कॉइन को हमें मेटामास्क वॉलेट में ऐड करना है। और उसके बाद यहाँ पर नीचे आपको रिसीव हैश का ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर please add wallet address first, तो यहाँ पर हमें वॉलेट एड्रेस ऐड करना है। यहाँ पर जैसे नीचे यहाँ पर ऐड वॉलेट एड्रेस का ऑप्शन, यहाँ पर हमें वॉलेट एड्रेस ऐड करना है। यहाँ पर जब हम ऐड करेंगे तो यहाँ पर हमें 10k hash free में मिलेगा। और इसके अलावा यहाँ पर हमें सतोशी चैन का वॉलेट एड्रेस इनपुट करना है। और जैसे यहाँ पर हम सतोशी चैन का वॉलेट एड्रेस इनपुट करेंगे, यहाँ पर हमें 1 tBTCS coin मिल जाएगा। ये सारी चीजें जो होंगी ये टेस्टनेट में होंगी। तो ये सारा स्टेप आपको कंप्लीट करना है, इसलिए ये वीडियो आप लोग के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए ध्यान से देखें और अच्छे से सारी चीजें समझते हुए चलें। सबसे पहले आपको क्या करना है, इस एप्लीकेशन को जो BTCS mining application है इसे प्ले स्टोर से जाकर आपको अपडेट कर लेना है। अपडेट जैसे ही करेंगे आपके सामने भी रिसीव हैश का ऑप्शन मिल जाएगा। उसके बाद आपको मेटामास्क वॉलेट डाउनलोड करना है। प्ले स्टोर पे जाकर जैसे ही सर्च करें वहां पर आपको मिल जाएगा। उस एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद मेटामास्क जब आप डाउनलोड कर लेंगे, डाउनलोड करने के बाद आपको इसे ओपन करना है। यहाँ पर नीचे आपको गेट स्टार्टेड का ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको क्रिएट अ न्यू वॉलेट का ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर अब आपको I agree पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड डालना है। पासवर्ड आपको स्ट्रॉन्ग डालना है और पासवर्ड आपको भूलना नहीं है। उसके बाद नीचे आपको दिख जाएगा I understand that MetaMask can not recover this password, ये चीज आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर आपको टिक करना है। टिक करने के बाद क्रिएट पासवर्ड पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर नीचे आपको स्टार्ट वाला ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद नीचे फिर से आपको स्टार्ट का बटन दिखेगा, फिर से आपको स्टार्ट के बटन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड डालना है। उसके बाद कंफर्म पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर इन्होंने लिखा है write down your secret recovery phrase. तो यहाँ पर आप जैसे ही व्यू पे क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको आपका रिकवरी पासफ्रेज मिलेगा। उसे आपको संभाल कर रखना है, उसे आपको खोना नहीं। तो यहाँ पर आपको व्यू पे क्लिक कर देना है। तो आपके सामने इस तरीके के 12 वर्ड्स आपको मिलेंगे। इसे आपको नोट डाउन कर लेना है किसी नोटबुक में, कहीं पर भी आपको इसे सेव करके रख देना है। उसके बाद नीचे आपको कंटिन्यू का ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। लेकिन उससे पहले आपको ये जो आपको फ्रेज दिख रहा है इसे आपको सेव करके रख लेना है, आपको याद रखना है, कहीं पर भी आप नोट डाउन करके इसे जरूर रखें। यहाँ कंटिन्यू पे जैसे क्लिक करेंगे, अब आपको क्या करना है, जो भी वर्ड्स थे उसे रैंडमली सेलेक्ट करना है। जो एक पर था सबसे पहले उसे, उसके बाद 2 3 4 इसी तरीके से आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो जैसे ही आप सारे वर्ड्स को यहाँ पर अच्छे से सेलेक्ट कर लेंगे, यहाँ पर सक्सेस लिखा हुआ आ जाएगा। उसके बाद कंप्लीट बैकअप पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपका वॉलेट कंप्लीट क्रिएट हो गया है। यहाँ पर आपको डन पे क्लिक कर देना है। अब आपका मेटामास्क का वॉलेट क्रिएट हो गया। अब यहाँ पर हमें tBTCS coin को ऐड करना है। उसके लिए आपको ऊपर में 3 डॉट आपको दिख रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद नीचे आपको आना है, यहाँ पर सेटिंग का ऑप्शन आपको दिख रहा है, ये वाला सेटिंग।
इस पे आपको क्लिक करना है। अब आपको यहाँ से नेटवर्क का ऑप्शन दिख रहा है, ये वाला नेटवर्क, इस पे आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर ऐड नेटवर्क का ऑप्शन है, इस पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर सारी चीजें आपको ध्यान देनी है और जो भी हम यहाँ पर फिल करेंगे वही चीज आपको भी फिल करना है। तो यहाँ पर नेटवर्क नेम में आपको लिखना है सतोशी चैन टेस्टनेट। उसके बाद आरपीसी यूआरएल में आपको, तो आरपीसी यूआरएल में आपको ये वाला यूआरएल आपको फिल कर देना है। चैन आईडी में आपको लिखना है वन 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 फाइव। उसके बाद आपको सिंबल में लिखना है स्मॉल में टी, उसके बाद बी टी सी कैपिटल में, उसके बाद एस, उसके बाद ब्लॉग एक्सप्लोर यूआरएल यहाँ पर आपको फिल करना है। ये ऑप्शनल में है लेकिन आप डाल दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर आपको ये सारे इंफॉर्मेशन फिल करनी है, जो जो चीजें मैंने यहाँ पर फिल की है वही चीजें आपको यहाँ पर फिल करनी है। तो जैसे ही आप ऐड पे क्लिक करेंगे आपका वॉलेट तैयार हो जाएगा। यहाँ पर आपको दिख जाएगा सबसे ऊपर में वॉलेट सतोशी चैन टेस्टनेट। यहाँ पर आपको T B T C S coin आपको दिख जाएगा और यहाँ पर आपको रिसीव सेंड का वॉलेट एड्रेस यहाँ पर मिल जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ रिसीव का ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको कॉपी का ऑप्शन दिख रहा है, इस पे आपको क्लिक करके कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आपको BTCS application में जाना है। उसके बाद आपको टेस्टनेट को ओपन करना है, आपको फिर इस लिंक पे क्लिक करना है। इस लिंक पे जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको वॉलेट एड्रेस पुट कर देना है, जो वॉलेट एड्रेस अभी हम लोगों ने कॉपी किया था। यहाँ पर आपको गेट tBTCS पे क्लिक करना है और जैसे क्लिक करेंगे फंड सक्सेस इन ट्रांजैक्शन, तो यहाँ पर फंड सक्सेस हो गया। अब चलते हैं हम अपने मेटामास्क वॉलेट में, वहां पर देखते हैं tBTCS coin हमें मिला है या नहीं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर वन tBTCS coin receive हो गया है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर थ्री डॉट पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद अकाउंट का सेक्शन आपको दिख रहा है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर क्रिएट न्यू अकाउंट का ऑप्शन है, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपका तीसरा अकाउंट बन जाएगा tBTCS का। अब यहाँ पर वही प्रोसेस आपको करना है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। रिसीव वाला आपको ऑप्शन दिख रहा है, रिसीव वाले ऑप्शन पे क्लिक करके वॉलेट एड्रेस कॉपी करके जहां पर हमने पेस्ट किया था और वन यहाँ पर tBTCS coin receive हुआ था, वही प्रोसेस यहाँ पर भी आपको करना है और यहाँ पर भी पर आपको एक कॉइन रिसीव हो जाएगा। और जैसे ही अब कॉइन रिसीव हो गया, आपके पास दो या तीन इस तरीके से चार पांच आप बना सकते हैं। उसके बाद अब आपको यहाँ पर वापस से थ्री डॉट पे क्लिक करना है, यहाँ ब्राउजर का आपको ऑप्शन दिख रहा है, इस पे आपको क्लिक करना है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको अपना अकाउंट बना लेना है। जैसे ही आप रजिस्टर वाले बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको यूजर नेम डालने के लिए कहेगा, यहाँ पर आपको यूजर नेम डालना है, ईमेल आपको डालना है, पासवर्ड डालना है, कंफर्म पासवर्ड फिर डालना है, दोबारा आपको पासवर्ड डालना है। उसके बाद यहाँ पर दोनों पे टिक कर देना है। उसके बाद I am not robot पे क्लिक करना है। उसके बाद क्रिएट अकाउंट पे क्लिक कर देना है। जैसे क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करेंगे आपके ईमेल पर कंफर्मेशन मेल आएगा। उसके बाद आपको ईमेल वहां से वेरीफाई कर लेना है। जैसे ही आप ये प्रोसेस कंप्लीट करते हैं आपका अकाउंट यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, अब अकाउंट तो उसमें क्रिएट हो गया, अब यहाँ पर हमें करना है एक ट्रांजेक्शन, यहाँ पर एक ट्रांजेक्शन करना है हमें। अब देखिए यहाँ पर जैसे थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, यहाँ अकाउंट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर जितना चाहे आप क्रिएट न्यू अकाउंट क्लिक करके और सारे अकाउंट में आप एक एक T B T C S coin receive कर सकते हैं, वैसे ही जैसे मैं हम लोगों ने पहले अकाउंट में किया। अब यहाँ पर आपको दो तीन अकाउंट इसी तरीके से क्रिएट कर लेना है और इसी में आपको ट्रांजेक्शन करना है। ट्रांजेक्शन कैसे करना है, मान लीजिए पहले वाले अकाउंट में 1.5 TBTCS coin है, दूसरे वाले अकाउंट में 0.4996 TBTCS coin है। अब आपको क्या करना है, मान लीजिए कि सेंड करना है या रिसीव करना है, जैसे वन अकाउंट से टू अकाउंट में सेंड करना है। अकाउंट टू पे आपको क्लिक करना है, यहाँ रिसीव वाला ऑप्शन है, यहाँ पर क्लिक करना है, यहाँ से आपको एड्रेस को कॉपी कर लेना है। उसके बाद फिर से थ्री डॉट पे यहाँ पर आना है, अकाउंट वन में आना है, सेंड पे आपको क्लिक करना है, यहाँ पर एड्रेस आपको पेस्ट करना है, उसके बाद नेक्स्ट पे आपको क्लिक करना है, यहाँ पर आपको अमाउंट डालना है one, zero point five, zero point two, जितना चाहे आप उतना यहाँ पर अमाउंट डाल सकते हैं, लेकिन जितना जितना बैलेंस हो उतना ही। यहाँ पर 1.5 TBTCS अभी बैलेंस है। उसके बाद नेक्स्ट पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर गैस फी और कितना कॉइन टोटल है वो आपको यहाँ पर शो हो जाएगा और यहाँ पर सेंड पे आपको क्लिक कर देना है। सेंड पे क्लिक करेंगे आप, ट्रांजेक्शन सबमिटेड। यहाँ पर ट्रांजेक्शन देखिए, यहाँ से अकाउंट वन में कट गया, कॉइन चला गया और अकाउंट टू में आएंगे तो आप अकाउंट टू में यहाँ पर TBTCS coin आ गया। इस तरीके से आपको ट्रांजेक्शन करना है। अब ट्रांजेक्शन तो हमने कर लिया, अब हमें क्या करना है, यहाँ से वापस आपको आना है अकाउंट वन, अकाउंट टू, जिसका चाहे आप यहाँ पर रिसीव का ऑप्शन है, यहाँ पर आना है, एड्रेस को कॉपी कर लेना है। अब आपको TBTCS mining application को ओपन करना है। यहाँ पर अभी आप देखेंगे माई हैश तो 250 है अभी, जैसे ही हम वॉलेट ऐड करेंगे उसके बाद यहाँ पर 260 हो जाएगा। यहाँ पर आपको नीचे आना है और रिसीव हैश का आपको ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पर आपको ऐड वॉलेट एड्रेस पे नीचे क्लिक करना है। यहाँ पर, यहाँ पर आपको पेस्ट करके कंफर्म पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही कंफर्म पे क्लिक करेंगे यहाँ पर वॉलेट एड्रेस एडिंग सक्सेसफुली यहाँ पर हो जाएगा। यहाँ पर आपको क्लोज कर देना है। अब आपको यहाँ पर रिसीव हैश पे फिर से क्लिक करना है और नीचे यहाँ पर आपको दिख जाएगा वॉलेट एड्रेस यहाँ पर ऐड हो चुका है। यहाँ पर आपको रिसीव हैश पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर नीचे लिखा हुआ आ रहा है the system is busy please try again. तो जैसे ही आप एक दो बार ट्राई करेंगे यहाँ से आपका हैश रिसीव हो जाएगा।
A few moments later.
तो यहाँ पर आपका हैश यहाँ पर ऐड हो जाएगा और यहाँ पर आपका दिख जाएगा अगला हैश। अगला हैश आपको मिलेगा 25 आवर्स बाद, यानी 25 घंटे बाद अगला हैश बनेगा और 10 के हैश यहाँ पर फ्री में हर 25 घंटे पर आप रिसीव कर सकते हैं। इसी तरीके से आपको सारा प्रोसेस कंप्लीट करना और यहाँ पर हमारा प्रोसेस होता है खत्म। अब हमें कुछ नहीं करना है। एक और चीज हम आपको बता देते हैं, और यहाँ पर भी आपको हर 24 घंटे पर आकर आपको एड्रेस पेस्ट करना है और हर 24 घंटे पर आपको यहाँ से TBTCS coin यहाँ से आपको रिसीव होता रहेगा। और मुझे उम्मीद है कि ये जितने भी प्रोसेस मैंने आपको बताई है सारी चीजें आपको अच्छे से समझ में आई होंगी। लेकिन अभी भी अगर आप लोगों को कोई भी यहाँ पर प्रॉब्लम है किसी भी चीज को लेकर तो आप कमेंट जरूर करें और आप सारी प्रोसेस को कंप्लीट जरूर करें। और जितने लोगों ने इसमें mining स्टार्ट नहीं की है, mining स्टार्ट जरूर करना है, क्योंकि ये बहुत अच्छा प्रॉफिट देने वाला, बहुत अच्छा यहाँ से हम लोग पैसा कमा सकते हैं जब ये लॉन्च होगा। क्योंकि लॉन्चिंग से पहले इतने सारे फीचर्स इसमें हैं तो सोचिए लॉन्चिंग के बाद इसकी कितनी प्राइस होगी। और इनके व्हाइट पेपर को आप देखिए या किसी भी चीज को देखिए, हर चीज पर इन्होंने मेहनत किया है, हर चीज पर इन्होंने पैसा खर्च किया है।
तो ये प्रोजेक्ट को भी ज़रूर सक्सेस करेंगे और बहुत आगे तक ले जाएंगे। इसलिए आप लोगों को इस अपॉर्चुनिटी को मिस बिल्कुल भी नहीं करना है। और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक भी जरूर कीजिएगा और आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि जो भी अपडेट हो, जो भी प्रोसेस हो, आपको सारी चीजें पता चलती रहे। इसके अलावा Telegram ग्रुप पर आप लोग जरूर ज्वाइन हो जाए। जितने भी हमारे सब्सक्राइबर है वहां पर आ रहे हैं धीरे धीरे, जैसे जैसे उनको पता चल रहा है वो सारे सब्सक्राइबर वहां पर आ रहे हैं और उनको वहां पर लेटेस्ट अपडेट मिलते रहते हैं। तो आप लोग Telegram पर जरूर ज्वाइन हो जाए और Instagram पर आप फॉलो कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम हो तो वहां से आप मैसेज कर सकते हैं और इसके अलावा Twitter पर भी आप फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में।